Assalam o Alikum viewers, welcome and welcome back to my YouTube channel AROOJ Management Science Expert. आज की वीडियो अगेन रिक्वेस्टेड वीडियो है और बहुत इंटरेस्टिंग एंड सिंपल टॉपिक है। स्पेशली आज की वीडियो जो है B.Com honours, B.Com IT and BBA के बिगनर्स के लिए है, जिनको शायद बिल्कुल भी इस टॉपिक का आइडिया नहीं होगा या फिर थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा। तो मैं पहले ही बता देती हूँ, बहुत आसान टॉपिक है और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो कंप्लीट वॉच कीजिएगा वीडियो को, और वीडियो को वॉच करने के बाद आप भी बिल्कुल यही कहेंगे कि टॉपिक वाकई में बहुत इंटरेस्टिंग था। तो चलें फिर टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Sole proprietor जो है वो एक बिज़नेस की फॉर्म है। जैसे बिज़नेस डिफरेंट तरह के होते हैं, कुछ बिज़नेस स्मॉल स्केल पर होते हैं यानी कि छोटे पैमाने पे स्टार्ट होते हैं और ऑपरेट भी छोटे पैमाने पर ही किए जा रहे होते हैं, और कुछ बिज़नेस जो होते हैं वो लार्ज स्केल पर ऑपरेट होते हैं। Sole Proprietorship जो है बिज़नेस की एक फॉर्म है। जैसे बिज़नेस जो है वो कुछ लार्ज स्केल पर ऑपरेट किए जा रहे होते हैं और कुछ जो है वो स्मॉल स्केल पर ऑपरेट होते हैं, यानी कि कुछ बिज़नेस जो होते हैं वो छोटी छोटी शॉप्स हो सकती हैं, कुछ जो है वो थोड़ी बड़े पैमाने पे हो सकती हैं और कुछ जो है बहुत बड़े बड़े बिज़नेस होते हैं और डिफरेंट ब्रांचेज़ होती हैं उनकी। तो बिज़नेस की फॉर्म्स होती हैं। तो सबसे पहली फॉर्म जो होती है वो Sole Proprietorship है, और इसके बाद पार्टनरशिप भी होती है, फिर जो है Joint stock company भी होती है। Joint stock company के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आपने देखनी हो तो वहाँ से देख सकते हैं। पार्टनरशिप के ऊपर भी मैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाऊँगी, लेकिन अभी ये Sole Proprietor के बारे में बात हो रही है। तो ये सबसे पहली फॉर्म है बिज़नेस की। और इसका मतलब क्या होता है Sole Proprietor का? सोल मीन्स होता है अलोन, एक सिंगल पर्सन, ठीक है, यानी एक वाहिद बंदा जो होता है उसको कहते हैं सोल। और प्रोपराइटरशिप का तो पता है आपको कि ऑनरशिप होना, कोई मलकियत होना। तो Sole Proprietorship का मतलब होता है कि एक अकेला, एक सिंगल पर्सन एक बिज़नेस को ऑपरेट कर रहा होता है, वही एक बिज़नेस का ऑनर भी होता है और तमाम प्रॉफिट भी उसका होता है, और जितना भी लॉस उसे उस बिज़नेस से हो सकता है तो वो लॉस भी उसका अपना होता है। क्योंकि जब बिज़नेस वो स्टार्ट करता है तो कैपिटल उसका अपना होता है, यानी मेजोरिटी जो इन्वेस्टमेंट होती है वो उसकी अपनी होती है। वो लोन भी ले सकता है, अपने रिलेटिव से ले सकता है, लेकिन ज़्यादातर पैसा उसका अपना होता है। और सारी क्योंकि वो बिज़नेस को जो ऑपरेशंस कर रहा है, डिफरेंट जो आइडियाज़ ला रहा है बिज़नेस को चलाने के लिए, तो वो उसके ख़ुद के होते हैं। तो इसीलिए जो प्रॉफिट उस बिज़नेस से होगा वो भी उसका अपना होगा, और जो लॉस हो जाएगा उसको उस बिज़नेस से तो वो भी उसका अपना लॉस होगा। इसकी जो बेस्ट एग्जांपल्स हैं वो ये हो सकती हैं, जैसे बेकरी की होती हैं शॉप्स और बार्बर शॉप्स होती हैं, सैलॉन्स होते हैं, टेलर्स की शॉप्स होती हैं। तो ये एक सिंगल पर्सन ऑपरेट कर रहा होता है। आ, हो सकता है कि वो अपने लिए कोई एम्प्लॉयज़ भी रख लें अपने हेल्प के लिए, तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन बेसिकली वो एक छोटा सा एक बिजनेसमैन होता है, एक छोटी सी दुकान होती है उसकी। और आपके पास जो घर के पास जो ग्रोसरी शॉप्स होती हैं वो भी इसकी एक बेस्ट एग्जांपल है। तो ये तो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट था Sole Proprietor का। अब आगे है करेक्टरिस्टिक्स इसकी। तो करेक्टरिस्टिक्स पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहली जो है वो ऑनरशिप है। ऑनरशिप मीन्स के जो बिजनेसमैन है या सिंगल प्रोपराइटर है, उसकी अपनी ऑनरशिप होगी, क्योंकि वो अकेला बिजनेस चला रहा है तो वो अकेला मालिक है उसका, वो अपनी मर्ज़ी कर सकता है। जब उसने बंद करनी है वो बंद कर सकता है, जब आना है उसने वो आ सकता है, उसकी अपनी मर्ज़ी है।
और अगर उसने कोई एम्प्लॉयज़ को हायर किया हुआ है तो वो उनके ऊपर भी प्रॉपर होल्ड रखता है और उनको सुपरवाइज़ करना और प्रॉपर उनको गाइडलाइंस प्रोवाइड करना, उनको ऑर्डर पास करना, वो पूरा राइट रखता है उस चीज़ का। उसके बाद सेकंड जो है वो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल है, क्योंकि बिज़नेस जो होता है इनका वो छोटे पैमाने पे होता है और एक बंदा अकेले वो बिज़नेस को चला सकता है, तो वो पूरी मैनेजमेंट को होल्ड रखता है, पूरी मैनेजमेंट वो ख़ुद करता है, पूरा प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग हर चीज़ को वो ख़ुद देखता है और कंट्रोल करता है। और अगर उसे ज़रूरत पड़ती है कोई एम्प्लॉय भी रखने की तो वो एम्प्लॉयज़ को भी हायर करता है और उनको पे कर देता है। लेकिन बेसिक ये है कि उसके पास ये पूरी एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वो अपनी मर्ज़ी से बिज़नेस को कैसे चलाएगा, ठीक है, क्योंकि पैसा उसका अपना लगा हुआ है तो वो मर्ज़ी भी अपनी करता है। उसके बाद थर्ड है फाइनेंस। जो फाइनेंस है वो भी क्योंकि ज़्यादा पैसा चाहिए नहीं होता, छोटा बिज़नेस है, थोड़ा ही पैसे पैसा चाहिए होता है, तो वो अपने फ्रेंड्स वगैरह से, रिलेटिव से और बैंक वगैरह से लोन ले सकता है, अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकता है। देन उसके बाद फोर है रिस्क। क्योंकि बिज़नेस वो खुद ऑपरेट कर रहा है तो ज़ाहिर सी बात है बिज़नेस जब होता है, कोई भी स्टार्ट किया जाता है, उसके साथ प्रॉफिट अगर आपने सोचा है कि प्रॉफिट फ्यूचर में होगा तो रिस्क भी उसके साथ होता है। तो एक अच्छा बिजनेसमैन जो होता है वो लॉस को भी लेके चलता है, प्रॉफिट को भी लेके चलता है। यानी उसने अगर प्रिडिक्शन प्रॉफिट की कर ली है ना तो उसको लॉस की भी करनी चाहिए। खाली वो ये ना सोचे कि फ्यूचर में प्रॉफिट इतना आ सकता है, हो सकता है प्रॉफिट आपने सोचा और हो ही ना, आपको लॉस हो जाए। तो रिस्क भी जो होगा उसको वो उसका ख़ुद का होगा, क्योंकि उसने तो किसी से कोई आइडिया ही नहीं लिया, वो तो सब कुछ अपनी मर्ज़ी से कर रहा है, अपना पैसा अपना लगाया है और किसी की हेल्प नहीं लेता। तो ज़ाहिर सी बात है उसमें किसी का स्टेक्स भी नहीं है, कोई स्टेक होल्डर्स नहीं है। अगर वो तमाम प्रॉफिट का खुद हकदार है तो फिर जब लॉस होगा या रिस्क होगा तो वो उसका भी रिस्पॉन्सिबल वो खुद होगा। उसके बाद है अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़। अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ का मतलब होता है कि ना ख़त्म होने वाली लाइबिलिटीज़, ठीक है, अनलिमिटेड, ठीक है। लिमिटेड होती हैं कि एक आपके अपने एसेट्स के ऊपर ही होती है, लेकिन अनलिमिटेड होती हैं जिसमें आपके एसेट्स के अलावा आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी तक बीच में सेल होने का ख़तरा होता है। क्योंकि बिज़नेस में जब उसने स्टार्ट किया है तो कुछ पैसा अपना होगा, कुछ जो है उसने बैंक से भी लिया हो सकता है, कोई फ्रेंड्स या रिलेटिव से भी लिया हो सकता है पैसा। तो अब ख़ुद का पैसा तो चलो ठीक है, अगर डूब गया तो कोई मसला नहीं है, लेकिन जो हमने क्रेडिटर से पैसा लिया है उनको तो वो पैसा वापस करना है, तो वो क्लेम कर सकते हैं, वो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी पे भी क्लेम कर सकते हैं कि आप उनको उनका पैसा वापस करें। लिमिटेड जो लाइबिलिटीज़ होती हैं उसका मतलब होता है कि जो एक बिज़नेस में जितने एसेट्स मौजूद हैं ना, बस उतनी ही लाइबिलिटी होती है कि आपने वो एसेट सेल करके अपनी लाइबिलिटी पूरी कर लेनी है, ठीक है, यानी क्रेडिटर्स को पैसा दे देना है, बस उतनी लाइबिलिटीज़ होती हैं। लेकिन जो अनलिमिटेड होती हैं तो उसमें आपकी अपनी पर्सनल जो एसेट्स होते हैं वो भी बीच में इन्वॉल्व हो जाते हैं, यानी आपके पास एसेट्स कम है और आपकी लाइबिलिटी ज़्यादा है, आपने पेमेंट ज़्यादा करनी है, तो फिर आपको अपना घर भी बेचना पड़ सकता है, अपनी गाड़ी, अपना फर्नीचर सेल सेल करके उस क्रेडिटर को पैसे देने होते हैं।
उसके बाद है लीगल स्टेटस। लीगल स्टेटस जो होता है यानी कि कानूनी उसकी क्या हैसियत होती है। तो बिज़नेस क्योंकि कोई भी बंदा चला सकता है, अकेला ऑपरेट करना होता है उसने, तो वो कभी भी खोल सकता है बिज़नेस, उसके लिए कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं होती, किसी किस्म की लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं होती। लीगल फॉर्मेलिटीज़ तो जब होती हैं जब सेपरेट एंटिटीज़ होती है, बिज़नेस की अलग है हैसियत और जो ऑनर है उसकी अलग है, लेकिन क्योंकि बिज़नेस भी उसका ख़ुद का है, वो ख़ुद उसका मालिक है, यानी बिज़नेस और ऑनरशिप दोनों एक ही चीज़ हैं, तो फिर उनको किसी किस्म की लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत ही नहीं होती। नेक्स्ट है रिलेशनशिप विद कस्टमर। इसमें उसका रिलेशनशिप कस्टमर के साथ बहुत अच्छा हो सकता है और होता है क्योंकि उसका डायरेक्ट कस्टमर के साथ इंटरेक्शन है, डायरेक्ट कस्टमर से बात करता है, उनकी मर्ज़ी की चीज़ें लेकर आता है अपनी शॉप में। क्योंकि जो बड़ी बड़े बिज़नेस होते हैं उसमें तो डायरेक्ट नहीं होता, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ का इंटरेक्शन होता है, बिज़नेस ऑनर्स का तो नहीं होता, लेकिन ये क्योंकि छोटे पैमाने पे अपनी खुद की शॉप है तो जो कस्टमर आएगा आपने ख़ुद उसको डील करना है, तो आप अच्छे तरीके से बात करोगे और मज़ीद कस्टमर्स जो हैं वो बिल्ड करोगे। क्योंकि जब एक कस्टमर आपसे सेटिस्फाइड होता है इट्स मीन कि वो दस कस्टमर्स लेकर आएगा आपके पास, ठीक है। और इसी तरह से अगर एक को आप सेटिस्फाइड नहीं करते हो तो वो चला गया, तो इट्स मीन कि दस कस्टमर्स ले गया वो अपने साथ। तो ये होता है कि इसमें इनका बेनिफिट है कि वो रिलेशनशिप अच्छे बना सकते हैं, उनके साथ अच्छा इंटरेक्ट कर सकते हैं, उनको वैल्यू देते हैं, और जब वो कस्टमर को वैल्यू देते हैं तो कस्टमर भी उनको वैल्यू देते हैं, उनसे चीज़ें परचेज़ करते हैं। फिर है नो लीगल फॉर्मेलिटीज़, जैसा मैंने पीछे बताया है आपको लीगल स्टेटस में ही कि इसमें किसी किस्म की लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं होती। आ, उसने अगर वो बिज़नेस मैन चाहता है कि थोड़ा सा बिज़नेस ऑपरेट लार्ज स्केल पर किया जाए और लीगल फॉर्मेलिटीज़ भी हों तो लॉफुल ऑपरेट किया जाए, तो वो अपनी मर्ज़ी से करवा सकता है उस बिज़नेस को लीगल तौर पर। लेकिन इस किस्म के जो बिज़नेस होते हैं उसमें किसी किस्म की स्पेशल एक्ट एंड ऑर्डिनेंस की ज़रूरत नहीं होती, लॉ की ज़रूरत नहीं होती, खुद ही चला सकते हैं, खुद ही उसको बंद कर लें अपनी मर्ज़ी से। देन उसके बाद है ईज़ ऑफ डिसोल्यूशन, ठीक है, यानी कि ख़ात्मा इस बिज़नेस का कैसे होता है, आसानी से हो सकता है, अपनी मर्ज़ी से वो आसानी से फॉर्मेट कर सकता है, बना सकता है, बिज़नेस को स्टार्ट कर सकता है और आसानी से उसको वाइंड अप भी कर सकता है, क्योंकि कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है। अपनी मर्ज़ी से उसने ऑपरेट किया, बिज़नेस को चलाया है, ओपन किया है, अब वो वाइंड अप करना चाह रहा है तो वो भी अपनी मर्ज़ी से कर सकता है। तो ये करेक्टरिस्टिक्स थी। होप करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और टॉपिक आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं और थोड़ी सी भी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लें ताकि तमाम मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। और आप सब अपना ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।